बॉलीवूर्ड के टैलेंटिड एक्टर में शुमार राजपाल यादव बड़ी मुसीबत में घिर गए हैं। एक्टर को इंदौर पुलिस की तरफ से नोटिस जारी किया गया है। उन पर कई गंभीर आरोप लगे हैं। राजपाल यादव ने अपने यूनिक अंदाज से एक अलग पहचान बनाई है। उनकी कॉमेडी के फैंस दिवाने हैं। फिल्मों में उनका छोटा सा किरदार पूरी फिल्म में जान डाल देता है। एक्टर को मध्धिप्रदेश की इंदौर पुलिस ने एक नोटिस भेजा है। और धोखाधरी के आरोप के मामले में उनस जबाव मांगा है। ये नोटिस इंदौर की तुकोगंज पुलिस ने भेजा है। राजपाल यादव को पंदरा दिन में पुलिस के सामने उपस्थित होने के निर्देश दिये हैं। मामले की जाच कर रहे सब इंस्पेक्टर ललन मिश्रा ने बताया की पिछले हफ़ते अक्टर के खिलाफ शिकायत की गई थी। उसी के चलते उन्हें नोटिस दिया गया है। उन्हें 15 दिनों के अंदर अपना जबाव देने को कहा गया है। पुलिस के मुताबिक। तुकोगंज शेत्र में रहने वाले एक कारोबारी सुरिंदर सिंग ने पिछले दिनों एक शिकायत दर्ज कराई थी। जिसमें बॉलिवुड के अभिनेता राजपाल यादव पर धोखाधरी करने के आरोप लगाये थे। पूरे मामले की परताल करने के बाद अभिनेता राजपाल यादव को नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया है। जानकारी के अनुसार अभि उने 20 लाक रुपे दे दिये थे। लेकिन पैसे लेने के बाद ना ही राजपाल यादव ने सुरिंदर सिंग का फोन उठाया और ना ही उनका पैसा लोटाया है। आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट में जरूर बताए।